आइस हालो अपाँ आया हूर ऑपनल अब कर आई अद्स हम लोग आज बनाने जा refers आई बेड पकोडरेप म चसाहिए हम लोगोब them a शुक्छी आपकेंन फ्रेयरा हूं थो 16 थि कर को दो middle hall up walk lesson करें अब- beads प्रेट पकुरे में फिलिंग्स डालने के लिए हम लोगो ने कुछ इंग्रेडियंस तयार किया है जैसे कटा हुआ मिर्ची, लंबा पतला सा चौप किया हुआ अधरत, चौप किया हुआ लसुन, बॉयल आलू, और धनिया पत्ता, मसाले में हम लोगोंने लिया है जीरा, मैगी मसाला, आप लोग इसके जगह गराम मसाला भी ले सकते हो, लेगान मैंने नहीं लिया है, मैंने मैंने जूआ जगह में लिया है और ये दनिया पावडर, लाल मिच कस्मिय लाल मिच यह हल्डी पावडर, दोस्तों, उबले हुए आलोगोंने ख्रस्ट किया है, कराय पर हम लोगोंने डाल दिया है, तेल, इसमें हम लोग डालें हे तेल के जीरा, और हम लोगों ने इसमें डाला है कटा हुआ चॉप किया हुआ अदरत और लसून और चॉप किया हुआ हरी मेरच भी थोड़ा से हम लोग इसको घिलाएगे तकि थोड़ा से पक जाए हुआ हम लोगों ने डाला है बॉइल किया हुआ आलो और प्रसा हम लोग इसको पकाई तो हम लोगों ने जो मसाला रेडी किया था उसमें डाल दिया है और इसको हम थुछी दे फ्राइ करेंगे अभी जाएगा इसमें नमक हम लोग का ब्रेड पकोरी के लिए जो फेलिंस हम लोगों त्यार किया है वो लगभग रेडी हो चुका है और हम लोग इसमें डालेंगे धनिया पत्ता प्रेंट्स वम लोगों ने जो बेड पकोड़ी के लिए फेलिंग्स तयाए गया था वह रेड़ी हो पर फेलिंग्स हो चुका है अभी हम लोग इसको अचय में अधर देर रखेंगे थंडा होने के लिए दोस्तो इस फेलिंग्स को हम लोग डालेंगे प्रेड पे को ओभी नी बैं इसको ब्रेट परो फील करेंगे को मेरे और इस फिलिंग्स के ओपर अधेम डालेंगे पाल हम विद्यां दालेंगे साल छाहिए जाहिए और जाले हम बैद देने इस को मदाल अधेशाव हाद करेंगा कि अभी हम लोग इस प्रेट को कार देंगे बीच चे तो प्रेट पकोड़ी को फ्राई करने के लिए कराय पर तेल दल चुका है इस सेंविच को हम लोग बेशन का प्रेश में दुबाएंगे और देल में डालेंगे दोस्तों हम लोग इसको मेडिया माच पर डिप फ्राई करेंगे प्रेंट्स हम लोग का प्रेट पकोड़ा दल चुका है पूरी तरह और हम लोग इसकोल निकालने के लिए रेडिया है हम लोग अन्दर का जो फिलिंग से कितना पक चुका है दोस्तों बहुत सुंदर लग रहा है अंदर से पूरी तरह पक चुका है और कलर भी बहुत सुंदर निकर के आ चुका है चलिए हम लोग इसको अभी सर्व करते हैं दोस्तों हम लोग अब बेट पकोड़ा सर्व हो चुका है मैंने इसको टमेटर सॉस के साथ सर्व किया है आप लोग गुसे चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हो यह बहुत ही एक ग्लासी नास्ता है जो आप मौनिंग और इवनिंग स्नेक के साथ से ले सकते हो दोस्तों आपको हमारी रेसिप कैसे लगी कॉमेंट बॉक्स पर जरू बताईएगा हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब जरू कीजिएगा ताकि अगली रेसिप के वीडियो का जो नोटी विशन आपको जरू मिलें